हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
प्रो.धर्मेन्द्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
नमस्कार, jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज हम बात करेंगे धनु राशि, Sagittarius राशि के बारे में और साथ ही बताएंगे दिसंबर महीने के कुछ अद्भुत उपाय। हमें जीवन में उपाय कुछ ना कुछ करते ज़रूर रहना चाहिए। कई बार हम उपाय करते करते हार मान जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं, लेकिन नहीं, हमें ये भी सोचना चाहिए कई बार बच्चा किसी सब्जेक्ट में कमज़ोर बहुत होता है और उसके लिए उसे बहुत पढ़ना पड़ता है। कई बार हमारे ग्रह भी बहुत कमज़ोर होते हैं, उसके लिए हमें अनेकों बार उपाय करने पड़ते हैं। कई बार हमारी बीमारी बड़ी होती है तो हमें लंबे समय तक दवाई खानी पड़ती है। उसी प्रकार से हमारा प्रारब्ध कमज़ोर होता है, हमें लंबे समय तक कुछ विशेष उपाय करने होते हैं। जी हाँ, इसलिए मेरे दर्शकों नर्वस मत होना, हर महीने अपने उपाय किया करें। आपकी राशि धनु है, बहुत अच्छी राशि है, वायदे के पक्के सच्चे नेक इंसान हो, भावनात्मक हृदय आपका है, लेकिन ये हृदय कई बार टूट भी जाता है, धोखे मिल जाते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जीवन में आप लोगों के आती रहती हैं। ग्रहों का परिवर्तन भी हमारे जीवन के ऊपर शुभ अशुभ प्रभाव ज़रूर छोड़ता है। इस महीने कुछ विशेष ग्रह परिवर्तित हो रहे हैं, आइए उनके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। 6 दिसंबर को बुध वृश्चिक राशि में, 26 दिसंबर को बुध धनु राशि में, यानी कि केवल 20 दिन के करीब बुध जो हैं वृश्चिक राशि में रहेंगे, फिर बदल जाएंगे। 16 दिसंबर को शुक्र मकर राशि में होंगे और 17 दिसंबर को सूर्य धनु राशि में होंगे। 26 दिसंबर को मंगल वृश्चिक राशि में होंगे। फिलहाल मंगल जो हैं तुला राशि में चल रहे हैं। आपकी राशि के स्वामी बृहस्पति हैं, जो कि आपको मालूम है कि 5 नवंबर को उन्होंने राशि परिवर्तन किया है, सभी को मालूम है। 13 महीने के आसपास बृहस्पति अपनी राशि अपने गृह में विराजमान रहेंगे, आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी अगर आपकी जन्म की ये राशि बनती है तो। कई बार जन्म की राशि भी धनु बनती है, पुकारते नाम की राशि धनु बनती है, या डेट ऑफ बर्थ के एक टाइम पीरियड के हिसाब से राशि धनु बनती है। किसी भी हिसाब से आपकी राशि धनु बनती हो, इस महीने दिसंबर के उपाय कीजिएगा। क्यों? साल का अंतिम महीना है, भले अंग्रेजी हो, बहुत सारे काम इस कैलेंडर के हिसाब से भी संसार में होते हैं। अगला महीना जनवरी साल का प्रथम महीना है, तो वो उपाय भी ज़रूरी है। ये दो महीनों के उपाय तो हर हालत में मेरे दर्शकों ज़रूरी बनते ही बनते हैं, आप लोग ज़रूर कीजिएगा। अब देखो, इस महीने में कुछ तारीखें आपकी राशि के लिए अनुकूल नहीं है, शुभ नहीं है, बता देते हैं। धनु राशि के हिसाब से पाँच तारीख, सात तारीख, पंद्रह तारीख, चौबीस तारीख, पच्चीस तारीख, ये कुछ तारीखें आपके लिए अशुभ हो सकती हैं, लेकिन डरने की आवश्यकता नहीं है। छोटी सी एक रेमेडी बता रहा हूँ जिससे अशुभता दूर हो जाएगी। जैसे उस दिन गुड़ खा करके घर से बाहर निकलें, गुड़ ना हो तो कोई भी मीठी चीज़ खा करके घर से बाहर निकलें, लाभ रहेगा। या अपने इष्ट देव का मंत्र पढ़ते हुए निकलें, या घर से बाहर निकलते समय पहले राइट पांव बाहर निकालें और ग्यारह या नौ बार ओम का उच्चारण करें, आपके लिए शुभ रहेगा। जैसे कि हमने आपको बताया कि आपकी राशि के स्वामी बृहस्पति हैं और बृहस्पति का रंग पीला होता है। अब हमें जो उपाय करने होते हैं वो बृहस्पतिवार में ही करने होते हैं। हमें कितने बृहस्पतिवार मिल रहे हैं दिसंबर में? पाँच तारीख का गुरुवार बृहस्पतिवार है, पाँच का, बारह का, उन्नीस का और छब्बीस का। हमें चार बृहस्पतिवार दिसंबर के महीने में प्राप्त होते हैं। हमें इन चार बृहस्पतिवारों में ही उपाय करने हैं। बहुत ज़्यादा मैं लंबे चौड़े उपाय नहीं बताता हूँ और बहुत दिनों के लिए नहीं बताता हूँ, तो आपके लिए तो अच्छी बात है भाई, हम इन हफ्ते में वीकली कोई छोटा मोटा उपाय कर लें तो हमारे लिए लाभ होगा। और कई बार कुछ ऐसे उपाय होते हैं कि वीकली भी नहीं होते हैं, वो केवल दो सप्ताह कर लीजिए शुरू में और लास्ट में, तो भी उसका उचित परिणाम हमें मिल जाता है। हमने बताया इस महीने राशियों का, ग्रहों का परिवर्तन हो रहा है। बुध दो बार बदल रहे हैं, शुक्र बदल रहे हैं, सूर्य बदल रहे हैं, मंगल बदल रहे हैं। सभी के लिए ये बदलाव शुभ नहीं है और सभी के लिए ये बदलाव अशुभ भी नहीं है। इसीलिए प्रतिदिन जब कोई ग्रह नहीं बदलता है तो प्रतिदिन व्यक्ति की किस्मत भी एकदम एकदम ऐसे नहीं बदलती है, समय लगता है हर चीज़ को। कई बार किस्मत बीस-बीस साल नहीं बदलती है और कई बार किस्मत जल्द जल्द धोखे देती रहती है, नुकसान कराती रहती है। तो मेरे दर्शकों, जीवन में कोई नुकसान ना हो, जीवन में कोई क्षति ना हो, हम जीवन में सुख सौभाग्य के साथ जिएं, तो आइए हम कुछ अच्छे भी उपाय अवश्य करें।
किसी भी ब्राह्मण को या किसी अपने खास व्यक्ति को पीले रंग के वस्त्र किसी भी बृहस्पतिवार डोनेट कीजिएगा। हम एक धार्मिक पुस्तक की भी आपसे लंबे समय से बात करते हैं, तो कोई भी ऐसी धार्मिक पुस्तक भी आप किसी अपने करीबी व्यक्ति को दीजिए जो उसका मान सम्मान जानता हो और उसको अदब के साथ रखे। धार्मिक पुस्तक देने से भी बृहस्पति में परिवर्तन आता है और हमें शुभ लाभ मिलता है। एक बड़ा कीमती उपाय इस महीने का, एक घंटे का समय निकाल करके किसी को पढ़ाइए, ट्यूशन पढ़ाइए। जी, विद्या का दान करने से भी बृहस्पति बहुत प्रसन्न होते हैं। अब उसमें आप कहें हम किसे पढ़ाएं, अरे भाई हम अपने छोटे भाई को पढ़ा लें, बहन को पढ़ा लें, हम किसी को भी पढ़ा लें। और तो और सही, आ, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम किसी अपने बड़े को भी सिखा सकते हैं। तो हर बृहस्पतिवार एक घंटा किसी को कुछ सिखाइए। या अगर आप कहो भाई ये तो नहीं हो सकता, एक घंटा बृहस्पतिवार के दिन मौन रहिए। एक घंटा बृहस्पतिवार के दिन मौन रहना सीखिए। मौन रहने से भी बृहस्पति उज्जवल होते हैं और हमें विशेष लाभ की प्राप्ति होती है। तो मौन किस दिन रहना है? बृहस्पतिवार के दिन रहना है। कब रहना है? दिसंबर में रहना है। और दिसंबर के किन तारीखों में रहना है वो आप कैलेंडर में देख लेना कि कब कब गुरुवार आता है, यानी कि थर्सडे आता है, उन दिनों में एक घंटा मौन रहेंगे। कब से कब के बीच में? सूर्य उदय से सूर्य अस्त के बीच में एक घंटा मौन रहिए। अब हम साहब मौन रहेंगे तो हम क्या करेंगे? उस वक्त में किसी भी मंत्र का पाठ करें। और सबसे अच्छी बात बता देता हूं, अगर आप उस बीच गजेंद्र मोक्ष पढ़ लें, उस बीच आप विष्णु सहस्त्रनाम पढ़ लें या सुन लें, कानों पे लीड लगाएं सुन लें या वैसे ही सुन लें, तो इससे भी आपके बृहस्पति उदय होंगे और आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आखिरी महीना है साल का, करिएगा ज़रूर, मज़ा आ जाएगा आपको। अपने घर के भोजन में, सुबह के भोजन में या शाम के भोजन में पीली मिठाई ज़रूर रखिएगा गुरुवार के दिन, बृहस्पतिवार के दिन खाइए और खिलाइएगा भी। बेसन का हलवा बना सकते हैं, बहुत अच्छा लाभ रहेगा। और एक उपाय और बता देते हैं, <clears throat> पीले फूल अपने इष्ट को चढ़ाइए। हर बृहस्पतिवार आपके मंदिर में, आपकी देवबाड़ी में, देवस्थान में पीले रंग के फूल भगवान को चढ़ाइए। पीले रंग का चंदन अपनी नाभि पर, कंठ पर, मस्तक पर, पहले मस्तक फिर कंठ फिर नाभि पर पीले रंग के चंदन का तिलक लगाइए। और यदि आपके घर में शालिग्राम जी हों तो उन्हें पांच तुलसी के पत्ते और गोपी चंदन लगाइए।
बहुत बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब हमारा कार्यक्रम वो लोग भी देखते हैं जो हिंदू धर्म से जुड़े हैं, वो तो देखते ही हैं, अन्य धर्म से जुड़े लोग भी काम कार्यक्रम देखते हैं। वो क्या करें, बृहस्पतिवार के दिन पीली मिठाई आप खा सकते हैं, पीली मिठाई आप बांट सकते हैं, पीला मीठा चावल बना के बांट सकते हैं। चार बृहस्पतिवार हैं, चार में किसी भी एक थर्सडे हम ऐसा कर सकते हैं। दूसरी बात, हम पीली शर्ट पहन सकते हैं या ऐसी कोई शर्ट हो जिसमें पीले रंग के बटन लगे हों, वो हम पहन सकते हैं। हर धर्म में कोई ना कोई होली बुक होती है, वो हम किसी को डोनेट कर सकते हैं, किसी को दे सकते हैं। आपके आसपास कोई अनाथ आश्रम हो या गरीब बच्चे रहते हों, वहाँ कापी, किताबें, पेंसिल्स, बैग, बस्ते कुछ भी आप उनको जा कर के सौ, दो सौ पचास जो भी आपकी पॉकेट अलाउ करती है आप उनको दे सकते हैं। गौशाला की सेवा कर सकते हैं। गौशाला की सेवा करने से भी बृहस्पति प्रसन्न होते हैं। तुलसी के पौधे मंदिरों में लगवा सकते हैं, इससे भी बृहस्पति प्रसन्न होते हैं। पीले रंग की मिठाई बांट सकते हैं, पीले रंग का रुमाल जेब में रख सकते हैं अन्य धर्म के लोग। और बाकी जो मैंने बताया है, विष्णु सहस्त्रनाम, विष्णु जी का ध्यान करना, शालिग्राम जी को चंदन लगाना, तुलसी के पत्ते चढ़ाना हर बृहस्पतिवार, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और बृहस्पति का बीजात्मक मंत्र भी पढ़ा जा सकता है, ओम ग्राम ग्रीम गुरुम से गुरुवे नमः, चाहे पाँच मिनट पढ़ें। तो दर्शकों, ये थे दिसंबर के उपाय। मुझे विश्वास है आप लोग ज़रूर करें और आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। लेकिन जनवरी साल का प्रथम महीना, first impression is the last impression, तो ज़रूर कीजिएगा क्या उपाय करने हैं। एक हम आप हमसे एक सवाल बहुत पूछते हैं, मेरी बेटी की राशि धनु है, Sagittarius है, पति की है या किसी की है, क्या मैं उनके लिए उपाय कर सकती हूँ, कर सकता हूँ? बिल्कुल, किसी के लिए भी कोई उपाय कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। आप कहेंगे दवाई मैं खाऊं फ़ायदा उसको, नहीं साहब, ये दवाई नहीं है, दुआ है। दुआ किसी के लिए भी कोई कर सकता, दान किसी के लिए भी कोई दे सकता। जी हाँ, आप पैसे दे दीजिएगा, आपके नाम से कोई भी जाकर के पक्षियों को दाना डाले, पक्षियों का पेट भरेगा, दोनों को लाभ मिलेगा, जिसने दाना डाला और जिसने डलवाया। आप बताइए मिलेगा नहीं? क्या भगवान नहीं देख रहा? एक वीटो पावर नहीं देख रही? एक जो सबका खुदा एक है, सबका मालिक एक है, सबका भगवान एक है, जिसे हम कहते हैं एक इष्ट, गॉड इज़ वन. तो कहीं ना कहीं जो शक्ति है अपने अपने हिसाब से जो जिसको मानता है, तो वो तो देख रहे हैं ना, भगवान तो देख रहे हैं ना कि भाई किसने ये शुरुआत की है। तो इसलिए दवाई में और दुआ में बहुत फ़र्क होता है। जो भी किसी के लिए कोई उपाय कर सकता है, कोई हर्ज नहीं है। और हमने सारी राशियों के उपाय बताए हैं। आपके घर में, परिवार में, मित्र मंडल में किसी की कोई भी राशि हो, मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक बारह राशियाँ होती हैं। हर व्यक्ति अपनी राशि से संबंधित उपाय हमारे यू-ट्यूब चैनल पर दिसंबर महीने के उपाय खोज करके उनको वो सर्च करके कर सकता है। दूसरी बात, हम हर महीने उपाय बताते हैं, थोड़े थोड़े ज़रूर कीजिए कीजिएगा, चाहे एक उपाय कीजिएगा, बट कीजिएगा ज़रूर। उपाय जिस राशि के होते हैं वो उसके उसी दिनों में किए जाते हैं। जैसे आपकी राशि Sagittarius है, आपके जो गुरु ग्रह बनते हैं बृहस्पति बनते हैं, तो आप अपने उपाय बृहस्पतिवार के दिन, गुरुवार के दिन ही करेंगे, तब उससे आपको फल ज़्यादा अवश्य प्राप्त होगा। ये थी उपायों की बात। और यदि आप आ, भाई ये तो सबके लिए बरबली बातें हैं, लेकिन आप अपने जीवन में किसी कष्ट को पा रहे हैं, बड़ी समस्या से ग्रसित हैं, तो उसके लिए आप प्रैक्टिकल रूप प्रैक्टिकली रूप से किसी को अपनी पत्रिका दिखाएं। यदि आप हमसे भी मिलना चाहते हैं तो मिल सकते हैं, और यदि आप कहीं दूर दराज रहते हैं, देश में दूर रहते हैं, कहीं विदेश में आप दूर रहते हैं, तो ऐसी स्थिति के लिए आप हमारे संस्थान में कॉल अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। इन शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार।
इस कार्यक्रम में सबसे अच्छा मुझे ये लगा कि पूजा सब लोग मिल के कर रहे हैं, सब अपने अपने जगह में। घर में भी पूजा होती है तो प्रधान लोग पूजा करते हैं, बाकी लोग उसमें सम्मिलित नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर जो व्यवस्था है वो सबसे अच्छा लगा। मैंने नागपुर शिविर अटेंड किया था, उसके बाद यहाँ भी आया, इसी चीज़ को देखते हुए कि अच्छा लगा। और पंद्रह दिन हो गया लगभग नागपुर शिविर करते हुए, उसके बाद मानसिक शांति बहुत मिल रही है, बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। समस्याएं तो ज़िंदगी में रहेंगी ही, लेकिन उसे कैसे जूझा जाए इसकी शक्ति अंदर से महसूस हो रही है कि अब हम कैपेबल हैं उसको फेस करने के लिए।
प्रो.धर्मेन्द्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
ऐ गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। ऐ गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिलें प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रो.धर्मेन्द्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।